दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं मगध यूनिवर्सिटी से नया अपडेट आया है, नया अपडेट आया है, लॉगिन करने पर कुछ और दिखा रहा है, कुछ भी और नहीं दिखा रहा है, सेम चीज़ वही दिखा रहा है। चलिए हम आपको लॉगिन करके दिखाते हैं। आईडी और पासवर्ड डालने के पश्चात आप लॉगिन कीजिए। लॉगिन कीजिएगा तो आपके सामने जो भी कॉलेज अलॉट हुआ होगा उसका नाम दिखाई देगा। चलिए हम गो टू एडमिशन स्क्रीन पर ले लेते हैं और यहाँ पर देखिए छोटू कुमार जी का पांच कॉलेज में शो कर रहा है सेकंड मेरिट लिस्ट में। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में इसका नाम नहीं आया हुआ था, इसका भी हम यूज किए थे, फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नहीं आया हुआ था, सेकंड में नाम आया है। अब देखिए यहाँ पर नोट में जो है कुछ नया चेंजिंग लिखा हुआ है, जो कि डिटेल रूप में उसी बात को डिटेल रूप में लिखा है। इससे बहुत सारे स्टूडेंट घबराए हुए हैं कि ये क्या है, नहीं है, कुछ भी नहीं है, उसी बात को डिटेल में लिखा गया है। हम इसे कॉपी कर लिए हैं, हम आपको ट्रांसलेट करके दिखा देते हैं कि इसका मतलब क्या है। यहाँ पर हमने गूगल ट्रांसलेटर में डाल दिए हैं सबको और यहाँ पर नीचे आ जाइए, देखिए क्या लिखा हुआ है। ऊपर प्रदर्शित कॉलेज की सूची वे हैं, मतलब वे कॉलेज की सूची जो दिया गया है वे कॉलेज हैं जहां आपको प्रवेश लेने के लिए चुना गया है। यानी कि आपके पास अगर कॉलेज शो ही नहीं कर रहा है तो आपके लिए थोड़े ना चुना गया है, खाली कॉलेज में थोड़े चुना जाता है। लेकिन जिसको कॉलेज शो कर रहा है उसको जो है उसमें प्रवेश के लिए चुना गया है। आप अपने सभी आवश्यक मूल दस्तावेज के साथ इसमें से किसी भी कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हैं। कौन से कॉलेज में जो आपको दिखा रहा है, और सीधे प्रवेश ले सकते हैं। अब देखिए दूसरा लाइन जो इसमें ऐड किया गया है डिटेल रूप में, यदि उपरोक्त सूची में कोई भी कॉलेज प्रदर्शित नहीं होता है तो इसका मतलब है कि आपका अभी तक चयनित नहीं हुए, यानी कि आपका अभी तक जो है सिलेक्शन नहीं हुआ है। इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप सबसे अच्छी योग्यता सूची की प्रतीक्षा करें, यानी कि आप जो है थर्ड लिस्ट का वेट कीजिए। तो इस तरह से सेकेंड लिस्ट पब्लिश हो चुका है, उन्नीस तक इसका एडमिशन चलेगा और बाईस अगस्त या इक्कीस अगस्त के बाद जो है आपको थर्ड लिस्ट आने की संभावना होगी। हम आपको डिनोट कर देंगे, सूचित कर देंगे, तो आप जो है चेक कर पाएंगे। लेकिन जिसका कॉलेज शो नहीं कर रहा है उसका जो है लिस्ट में नाम नहीं आया है, किसी भी तरह का इसमें कन्फ्यूजन नहीं है। तो चलिए मिलेंगे आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।